हालो प्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल आज मैं श्यार करें हूं हाइट पंपकिन की रेसिपी जिससे पेठा बनाते है और इसको हम लोग चालकूंडा भी बोलते हैं इसको बनाने के लिए मैंने एक चालकूंडा लिया छोटा साइच का जिसका सीट बहुती सॉप्ट होगा उससे अच्छा टेस्ट बनता है बहुती टेस्टी और हिल्दी रेसिपी देखिए इसके साथ मैंने नारियल आधा दिया है और इसको काटना है बहुती चोटा-चोटा इस तरह काटना है और नारियल को भी ग्राइंड कर लिया है और उसके साथ चाहिए चीनी चीनी वांट चाहिए कालं चीए भी 1 टी स्पून चाहिए और चाहिए पियाच बिना पियाच का भी बहुत अच्छा लगता है और चाहिए सुखेल लाल मेट्च, त्रेचबात्ता, अध्रग और ग्रीन चिल्ली कि अध्रग वांटी स्पूल चाहिए इसको मास्टाड इसे बनाएंगे और घायक घी भी चाहिए गड़ाय का घरम कर लिया अभी इसमें डलेंगे मास्टाड सिफ को अच्छ गरम होने देंगे कि अ गरम होते ही इसमें डलेंगे सुखे रेट मीट्स और कालंची और तेज पत्ता और इसके साथ चाहिए आद्रोप पर पेस्ट वान्टी स्पुन और इसको थोड़ा सा भूंग लेंगे और ग्रीन चिलने चाहिए देखे फ्राई हो गया है अब ये डालेंगे इसमें प्याच अप्याज को भी एक मिनिट प्राई होने देंगे ये बहुत ही देश्टी देश्वी होता है आप जोरू ट्राई करें इसे आभी इसमें डालेंगे जो चाल कुम्रा और उसको एक साथ मिला लेंगे और मिलाते हुए इसको एक मिनिट कुक करेंगे इसमें बिल्कुल पानी नहीं देना है कि यूँपी ये पानी छोड़ते हैं देखें हमने मिला लिया अच्छे से अभी इसमें डालूंगी नामक श्वाद अनुसार और हल्दी बहुत ही कम देना है यूँपी हालका कलारी अच्छा लगता है और रेड चिल्ली पाउडर भी हम इसमें खौम डालेंगे बहुत ही खौम और चिनी वांटी स्पून और भूना हुआ जीरा वांटी स्पून बहुत ही हेल्दी होता है और इस सब को मिला लेंगे मिलाते हुए इसको दो मिनिट कुप करेंगे इस अबस्ता में गैस को मीडियम रखना है नीचे से जलने का चांच रहता है बिल्कुल पानी नहीं जाना है और इसको ढाक के 5-7 मिनिट कुप करना है इसको मिलाते हुए इसको फिर से ढामते हैंगे और इसको कूख हने देंगे पानी छोड़ दिया है और आधा से ज्यादा बल्ड भी हो गया है इस अबस्ता में इसको अच्छी तरह मिला लेना है अब इसमें डालेंगे नारियन का जो पीस्ट बनाया था इसको भी मिला लेंगे इसको मिलाते हुए है और भी एक मिलिट कुप करेंगे और जो पानी है उसको सुखा देना है बिलकुल इसको प्लेवर भी बहुत अच्छा है देखनें भी देखें कितना बढ़िया लग रहा है साड़ नारियन को मिला लेख साड़ नारियन को मिला लेख अभी इसमें डालेंगे गाय कागी यह भी वान टेबल स्पूं चाहिए इसमें अच्छा कुस्बू भी आता है और इसको भी मिलाते हुए है और एक मिनिट कुप करेंगे अच्छा लेख तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्रीप कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्रीप कीजिए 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 लुए